हेलो एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आप लोगों का Bull vs Bear में। तो जैसा कि आप लोगों को पता है, Option trading का course हम लोग कंप्लीट कर रहे हैं और आज उसका सेवेंथ लेक्चर है। अगर आप लोगों ने पिछले छः लेक्चर नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के बाद आप वो कवर कर लेना। सेवेंथ लेक्चर में हम लोग क्या कवर करेंगे वो मैं आपको बता देता हूँ। Basics of technical analysis के अंदर टाइप्स ऑफ chart pattern आते हैं। कौन कौन से chart pattern आते हैं? एक होता है रिवर्सल और एक होते हैं continuation chart pattern. Reversal chart pattern मतलब अगर मार्केट किसी अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड में है और इस तरह और रिवर्सल chart pattern बनते हैं तो मार्केट अपना ट्रेंड रिवर्स कर लेता है। कंटिन्यूएशन पैटर्न क्या होते हैं? अगर मार्केट अप ट्रेंड में है और कोई पैटर्न बनता है जो कि कंटिन्यूएशन पैटर्न के अंदर आता है तो मार्केट अपनी अपना ट्रेंड कंटिन्यू करता है। तो पहले हम देखते हैं रिवर्सल पैटर्न में कौन कौन से पैटर्न होते हैं। रिवर्सल पैटर्न में आप देखेंगे तो रिवर्सल पैटर्न में हमें एक तो m pattern दिखाई देगा, W pattern, head and shoulder, double top, double bottom, bearish और बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न, राइजिंग और फॉलिंग वेज, ये सारे पैटर्न हमें रिवर्सल पैटर्न में दिखाई देंगे जो हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। और इसके बाद जो आठवां लेक्चर होगा उसमें हम कवर करेंगे कंटिन्यूएशन पैटर्न में कौन कौन से पैटर्न आते हैं। देखो कंटिन्यूएशन पैटर्न में क्या क्या आता है, सिमेट्रिकल ट्रायंगल आता है, असेंडिंग ट्रायंगल आते हैं, डिसेंडिंग, फ्लैग, कंटिन्यूएशन पैटर्न और rectangle pattern, cup and handle pattern, ये सारे कंटिन्यूएशन पैटर्न में आते हैं। तो अब वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को अपने बारे में बता देता हूँ, फिर उसके बाद हम वीडियो को शुरू करते हैं। मेरा नाम है रजत शर्मा और मैंने अपनी ग्रेजुएशन की है, मेरा मैंने बीटेक किया है और उसके बाद एमबीए किया है। अभी मैं एक एमएनसी में वर्किंग प्रोफेशन हूँ और इससे पहले मैंने इंडियन आर्मी के साथ काम किया है, पार्लियामेंट में भी काम किया है और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट में भी काम किया है अपनी कंपनी के थ्रू। तो चलिए अब सीधा वीडियो को शुरू करते हैं। रिवर्सल chart pattern में इस इसको शुरू करने से पहले सबसे पहले हमें ये देखना पड़ेगा, सबसे पहले हमें ये सीखने की ज़रूरत है कि चार्ट पर ये पैटर्न बनते किस तरीके से हैं, फिर हम देखेंगे इसके पीछे के लॉजिक क्या होते हैं। तो चलो सबसे पहले मैं बताता हूँ आपको कि ये पैटर्न बनते किस तरीके से हैं। अब मान के चलो कि मार्केट हमारा अप ट्रेंड में है, तो मार्केट किस तरीके से हमें दिखाई देगा? अगर अप ट्रेंड में है तो मार्केट इस तरीके से ऊपर जा रहा होगा, फिर एक हल्का सा ऐसा पुल बैक लेता है, फिर ऊपर जाता है, फिर लेता है पुल बैक, फिर ऊपर जाता है, फिर ऐसे करके ऐसे जाता है। और मान लो ये हमारा, ये जो ब्लू लाइन है ये हमारी एक अच्छी रेसिस्टेंस का काम कर रही है, ठीक है। अब इस तरीके से मार्केट का फॉर्मेशन होता है। ये क्या बना रहा है, देखो यहाँ से बाइंग शुरू हुई तो मार्केट कहाँ तक गया, यहाँ तक गया, ठीक है। अब यहाँ पे क्या किया होगा ना, जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया था, मान लो हंड्रेड है ये और ये है टू हंड्रेड, जिन लोगों ने हंड्रेड पे बाय किया होगा यहाँ पर, अब वो लोग कुछ अपना प्रॉफिट बुक करेंगे। प्रॉफिट बुक किया तो मान लो वन फिफ्टी तक मार्केट आया।
अब 150 तक मार्केट आया, 150 पे अब क्या हो रहा है, इन्होंने प्रॉफिट बुक किया। अब जिन लोगों ने यहाँ पर बाय नहीं कर पाया था उनको पता चला कि मार्केट 200 पर पहुंच गया, और अब उनको क्या लग रहा है ना कि मार्केट जरा सा नीचे आएगा ना मैं फिर से बाय कर लूंगा। तो जैसे ही वो लोग देखते हैं कि मार्केट थोड़ा नीचे आया है, 150 पे आया है, तो ये लोग फिर से बाय कर लेते हैं और यहाँ पर एक अच्छी बाइंग फिर से आती है और ये फिर से एक नया हाई लगाते हैं। मान लो ये नया हाई लगाया इन्होंने तीन सौ रुपये, तीन सौ का, ठीक है। अब क्या हो रहा है, इसने देखो ये ऊपर इसने नया हाई लगाया, फिर से यहाँ पर जिन लोगों ने यहाँ पर बुक, यहाँ पर बाइंग की होगी 150 पर, या फिर जिन लोगों ने 100 पर बाइंग की होगी, वो अब मार्केट 300 पर है तो वो लोग अपना प्रॉफिट बुक करेंगे जो बच गए होंगे जिन्होंने प्रॉफिट बुक नहीं किया होगा, तो मार्केट नीचे आएगा, ठीक है। और जिन लोगों ने यहाँ पर भी बाय नहीं कर पाया, यहाँ पर भी बाय नहीं कर पाया, अब वो 300 पे जाने के बाद सोच रहे हैं कि मार्केट अब थोड़ा सा भी नीचे आएगा ना तो हम बाय कर लेंगे। मान लो ये है 250, तो जैसे ही मार्केट यहाँ पर आया फिर से नए बायर्स की एंट्री हुई, मार्केट ने एक फिर नया हाई लगाया, फिर वही, फिर वही खेल, फिर वही चीज़, फिर वही चीज़, ऐसे करते करते मार्केट एक नया हाई लगाता रहता है। तो अब देखो क्या हो रहा है, जब भी मार्केट एक अप ट्रेंड में है तो मार्केट अपना प्रीवियस लो नहीं तोड़ता। प्रीवियस लो कौन सा है, इसका प्रीवियस लो ये था, इसका प्रीवियस लो ये था, फिर प्रीवियस लो ये था, फिर ये था, फिर ये था। मार्केट ने कोई भी प्रीवियस लो नहीं तोड़ा। ये होता है अप ट्रेंड की, अप ट्रेंड का इंडिकेशन। देखो मार्केट का लो ये है, इसने एक भी बार अपना लो नहीं तोड़ा, ठीक है। अब देखो क्या हो रहा है, अब मार्केट यहाँ पर पहुंचा रेसिस्टेंस पे। अब रेसिस्टेंस पे पहुंचने के बाद क्या हो रहा है ना, मार्केट ने एक रिवर्सल लिया, यहाँ से रिवर्सल लिया, ठीक है। अब मार्केट को क्या करना चाहिए था, मार्केट को एक नया हाई लगाना चाहिए था यहाँ तक का, लेकिन मार्केट यहाँ पर आके फिर से नीचे की तरफ आ जाता है। मतलब इसका प्रीवियस लो कौन सा था, ये वाला, इस ये वाला प्रीवियस लो इसने तोड़ दिया। अब जब अगर, अगर मार्केट अप ट्रेंड में है तो इसको सीधा सीधा ऐसे यहाँ से एक नया हाई यहाँ तक का लगाना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर रेसिस्टेंस था। अब मार्केट ने वो नया हाई ना लगा के जो प्रीवियस लो था वो तोड़ दिया, यहाँ पर तोड़ा, इस लाइन के बाद ये टूट गया। अब इसका क्या मतलब है, मार्केट ने प्रीवियस लो तोड़ा मतलब अब मार्केट का ट्रेंड रिवर्स हो सकता है। जब तक मार्केट में का प्रीवियस लो नहीं टूट रहा था तब तक मार्केट अप ट्रेंड में था। अब मार्केट का प्रीवियस लो टूट गया तो ये हमें एक इंडिकेशन दे रहा है कि यहाँ से मार्केट रिवर्स हो सकता है। तो इस तरीके से ये मार्केट में इस तरीके से चार्ट पैटर्न का फॉर्मेशन होता है। अब देखो ये एक ट्रेंड लाइन भी बन रही है, यहाँ से ये सारे पॉइंट को एक ट्रेंड लाइन के थ्रू मिला दोगे तो ये एक ट्रेंड लाइन बन गई। अब मार्केट इस ट्रेंड लाइन पे आया, यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे ट्रेंड लाइन पे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे ट्रेंड लाइन पे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे ट्रेंड लाइन पे आया, फिर ऊपर गया। तो इस तरीके से ये जो Chart pattern हमें दिखाई दे रहा है ना, इस Chart Pattern के थ्रू हम ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना सीख जाते हैं कि कैसे ट्रेंड लाइन ड्रॉ करती है। फिर हम ट्रेंड लाइन के थ्रू अपने जो ट्रेड होते हैं उनको एग्जीक्यूट कर सकते हैं। अब आपको, अब आप यहाँ ये देखा होगा तुम लोगों ने कि ये प्रीवियस लो तोड़ा इसने। अब ये प्रीवियस लो तोड़ा तो ये आपको कुछ दिखाई दे रहा होगा। ये क्या दिखाई दे रहा है? m pattern टाइप का फॉर्मेशन कुछ दिखाई दे रहा है। इस तरीके से आप और मैं बैठ के, घर बैठ के ये m pattern का फॉर्मेशन नहीं कर रहे हैं, ये ऑटोमेटिकली m pattern का फॉर्मेशन हो रहा है। जब मार्केट अपना ट्रेंड रिवर्स कर रहा है तो वो कोई ना कोई पैटर्न फॉर्मेशन करता है। और इसी तरीके से अब मैंने बताया मार्केट अगर इस ट्रेंड में है तो मार्केट अप ट्रेंड में है यहाँ से, तो जब वो रिवर्स होगा तो कोई ना कोई पैटर्न ये फॉर्मेशन हो रहा होगा। देखो अभी तो आपको m pattern दिखाई दिया, एक फॉर्मेशन कैसा होता है, एक हेड एंड शोल्डर का होता है, ये बना, ये एक ऊपर की तरफ गया, फिर एक नीचे की तरफ आया, ये टूट गया। तो ये देखो ये बना ना हेड एंड शोल्डर, ये हेड एंड शोल्डर बन गया। इस तरीके से बहुत सारे रिवर्सल पैटर्न होते हैं जिनको हम पढ़ते हैं और उनके थ्रू अपने ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। तो ये आपको बेसिक चीज़ समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब मैं आपको सारे पैटर्न्स समझाता हूँ कि सारे पैटर्न्स किस तरीके से बनते हैं। ये आपको लॉजिक समझ में आ गया। अब पैटर्न्स पे हम कहाँ एंट्री लेते हैं, कहाँ हमारा एग्जिट पॉइंट होता है, वो हम किस तरीके से देख सकते हैं, अब सीधा वो देखते हैं। ये आप लोगों के सामने बहुत सारे चार्ट दिखाई दे रहे होंगे। ये सारे चार्ट कुछ इसमें कंटिन्यूएशन बुलिश पैटर्न है, कुछ कंटिन्यूएशन बियरिश पैटर्न है, कुछ रिवर्सल बुलिश पैटर्न है, कुछ रिवर्सल बियरिश पैटर्न है। ये सारे पैटर्न आप लोगों के सामने दिखाई दे रहे होंगे। इनको आप वीडियो पॉज करके देख सकते हो कौन सा पैटर्न क्या बोल रहा है। अब मैं सीधा आपको m pattern के लॉजिक पे लेके चलता हूँ कि m pattern के पीछे का लॉजिक क्या है। अब देखो ये m pattern बना, वही चीज मैं आपको पहले बता रहा था कि नीचे से मार्केट आ रहा है, नीचे से मार्केट चलता हुआ आ रहा है, मार्केट ऊपर गया, मार्केट ने ये नया हाई लगाया, अब मार्केट ने नीचे रिवर्सल लिया। रिवर्सल क्यों ले रहा है? क्योंकि इन जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा, जिन लोगों ने यहाँ पर बाय किया होगा, मार्केट आया यहाँ तक। अब यहाँ पर आने के बाद ये लोग यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, यहाँ पर अपना प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, तो मार्केट थोड़ा नीचे आएगा। और जिन लोगों ने यहाँ पर बाय नहीं कर पाया, अब वो लोग यहाँ पर जाने पर क्या सोच रहे थे ना, मान लो ये हंड्रेड है, ये टू हंड्रेड है। जिन लोगों ने हंड्रेड पे बाय किया था, मार्केट टू हंड्रेड पे पहुंचा, टू हंड्रेड के बाद ये लोग प्रॉफिट बुक करेंगे तो मार्केट थोड़ा नीचे आएगा। और जिन लोगों ने सौ पर बाय नहीं किया था, बाय कर नहीं पाए थे, मार्केट दो सौ पे पहुंच गया था, वो लोग सोच रहे हैं मार्केट अब थोड़ा सा नीचे आएगा ना तो मैं बाय कर लूंगा, क्योंकि मार्केट अब ऊपर क्वालिटी अप ट्रेंड में जा रहा है। तो मार्केट जैसे ही ये इस पॉइंट पर आएगा तो ये इन लोगों ने यहाँ नहीं खरीदा था, वो लोग यहाँ पर अपनी एंट्री कर लेंगे और मार्केट फिर से ऊपर जाएगा। लेकिन अब क्या हो रहा है ना, इस पैटर्न में ये एक रेसिस्टेंस था, यहाँ पर इसने नया अपना हाई नहीं लगा पाया। जब इसने अपना नया हाई नहीं लगा पाया ना, तो ये वापस नीचे की तरफ आया, वापस नीचे की तरफ आया तो ये इसका प्रीवियस लो था। अब ये प्रीवियस लो तोड़ा इसने, अब इसने अपना प्रीवियस लो तोड़ा। अब यहाँ पर मैंने ये लिखा है, यहाँ पर एंट्री हो रही है हमारी प्रीवियस लो तोड़ने पर। तो एंट्री के पीछे का लॉजिक क्या है, हम यहाँ पर एंट्री क्यों करेंगे और ये जो ऊपर स्टॉप लॉस है हमारा, हम इत, इसके ऊपर स्टॉप लॉस क्यों लगाएंगे। देखो यहाँ पर इस नेक लाइन को तोड़ने पर क्या हो रहा है ना, देखो ये एंट्री हमारी यहाँ पर क्यों बनेगी, जिन लोगों ने यहाँ पर, जिन लोगों ने इस पॉइंट पर बाय किया होगा मार्केट ऊपर गया, ठीक है। अब यहाँ पर कुछ लोगों ने शॉर्ट किया होगा, मार्केट नीचे आया, और कुछ लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग की होगी, मार्केट नीचे आया। अब मार्केट जैसे ही इस, इस वाली नेक लाइन को, ये जो नेक लाइन है, इस नेक लाइन को ब्रेक करेगा ना, तो जिन लोगों का यहाँ पर, जिन लोगों का इस नेक लाइन पे बाय किया था उन लोगों के एसएल लगे होंगे इसके नीचे। अब उन लोगों के एसएल कटेंगे यहाँ पर, इस नेक लाइन के नीचे जैसे ही मार्केट निकलेगा, इस नेक लाइन के नीचे जैसे ही मार्केट निकलेगा, इस, इन लोगों के एसएल कटेंगे। तो ये लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट करके यहाँ पर नए बायर बन जाएंगे। तो नेक लाइन पर क्या हो रहा है, देखो नेक लाइन की आपको मैं कंडीशन समझाता हूँ। पहली चीज, इन लोगों के एसएल कटे, एसएल या जिनकी यहाँ पर एंट्री थी उन लोगों के जब मार्केट नीचे आ रहा है तो एसएल कटे। अब वो लोग अपनी पोजीशन को एग्जिट करके अपनी एंट्री बनाएंगे दोबारा यहाँ पर। तो वो लोग जिन लोगों ने ऊपर की तरफ बाय कर रहे थे अब वो नीचे उसी लाइन, उसी पॉइंट पर सेल करने लगेंगे, ठीक है। इन लोगों ने यहाँ पर सेल करना शुरू कर दिया, मतलब पुट ऑप्शन बाय, बाय करना शुरू कर दिया। अब जो लोग यहाँ पर प्रॉफिट, जिन लोगों ने यहाँ पर शॉर्ट किया था, मार्केट नीचे आया, उन लोगों को पता चला कि मार्केट ने इसकी नेक लाइन को ब्रेक किया, अब वो लोग अपनी पोजीशन में और ऐड कर देंगे, ठीक है। जो लोग ऑलरेडी प्रॉफिट में थे वो लोग अपनी पोजीशन को और ऐड कर देंगे। तो ये दो लोगों की एंट्री हुई यहाँ पे। तीसरे लोग कौन है, जिन लोगों ने ना तो यहाँ बाय किया था ना यहाँ बाय किया था, वो लोग सोच रहे थे जब कोई पैटर्न फॉर्मेशन होगा, जब कोई, जब कोई ठीक तरीके से हमें एंट्री मिलेगी तब हम बाय करेंगे, उनको भी इस नेक लाइन पे एंट्री मिल गई। तो यहाँ पर जो लोग सिर्फ वॉच कर रहे थे वो लोगों की भी एंट्री हुई। तो इन तीन लोगों की एंट्री इस नेक लाइन पर हो चुकी है। अब यहाँ से मार्केट बहुत तेजी से, बहुत ज़्यादा वॉल्यूम के साथ, काफ़ी वॉल्यूम के साथ नीचे की तरफ फॉल करने लगता है मार्केट, ठीक है। लेकिन मार्केट फॉल कैसे करता है, देखो ये m pattern गया, ये बना, ये बना, ये बना, ठीक, ये इसकी नेक लाइन थी। मार्केट ने ये सीधा नीचे नहीं आएगा, मार्केट यूं जाता है, यूं आया, इसके बाद ये इसकी नेकलाइन है। यहाँ पर एक बार फिर से बायर कोशिश करते हैं मार्केट को ऊपर ले जाने की, तो मार्केट को ऊपर ले जाते हैं, लेकिन यहाँ उसको ऊपर प्रीवियस लो तक के पास भी नहीं ले जा पाते। ये इसको बोलते हैं पुल बैक। पुल बैक लिया, फिर से यहाँ पर हम एंट्री लेते हैं और मार्केट फिर नीचे आता है। ये प्रॉपर सेटअप होता है प्राइस एक्शन का कि एक पुल बैक के बाद हमेशा एंट्री ली जाती है। तो I hope आप लोगों को m pattern समझ में आ गया होगा कि m pattern की, m pattern में एंट्री कैसे लेनी है, m pattern में स्टॉप लॉस कहाँ लगाना है और m pattern का लॉजिक क्या होता है। सिर्फ एक ही पैटर्न समझना है, उसके बाद सारे पैटर्न आपको इसी बेस पर समझ में आ जाएंगे, ठीक है। एम, m pattern का आपको समझ में आ गया, एंट्री हो गई हमारी यहाँ कहीं, ये हो गई हमारा एंट्री पॉइंट और हमारा स्टॉप लॉस हो गया ये वाला, इसके ऊपर हम लगाएंगे एसएल। ये m pattern हमारा हो गया कंप्लीट। अब इसके बाद देखते हैं हम W pattern. W pattern simple है। अभी मार्केट क्या था, अभी मार्केट अप ट्रेंड में था, अप ट्रेंड में था तो m pattern बन रहा था। जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होगा तो क्या बनेगा, जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होगा तो w pattern बनेगा। सेम लॉजिक फॉलो होगा। मार्केट यहाँ से आ रहा था, ये इसने नया हाई लगाया, यहाँ तक गया, इसको और नीचे तक, मतलब यहाँ तक आना चाहिए था, यहाँ तक कहीं तक, लेकिन इसने नया लो नहीं लगा पाया, यहीं से वापस रिवर्सल हो गया। तो जैसे ये नेक लाइन को तोड़ेगा तो वही केस जो m pattern में था वही चीज़ें यहाँ पर अप्लाई हो जाएंगी और इसी तरीके से आपको w pattern को भी फॉलो करना है। W pattern कंप्लीट हुआ। अब देखते हैं हेड एंड शोल्डर क्या होता है। हेड एंड शोल्डर के पीछे का लॉजिक समझने की कोशिश करना कि हेड एंड शोल्डर के पीछे का लॉजिक क्या होता है। मार्केट वही अप ट्रेंड में चल रहा है, अप ट्रेंड में चलते गया मार्केट, अप ट्रेंड में चलते गया, इस वाली लाइन को इसने ब्रेक किया, एक नया हाई लगाया, ठीक है भैया, यहाँ पर हाई लगाया, नीचे आया, नीचे आने के बाद फिर इसने नया हाई लगाया। अभी तक यहाँ तक क्या कर रहा है ना, मार्केट अपना ट्रेंड फॉलो कर रहा है, ठीक है। यहाँ से रिवर्सल लिया, यहाँ से रिवर्सल लिया और मार्केट प्रीवियस लो के पास आया। अगर मार्केट में अच्छी खासी स्ट्रेंथ होती तो ये मार्केट यहीं कहीं से, यहीं कहीं से आके वापस रिवर्सल ले लेता, लेकिन ये नीचे तक आया, यहाँ पर भी हमें कंफर्मेशन नहीं मिला। इसके बाद फिर से बाइंग हुई, मार्केट यहाँ तक पहुंचा, यहाँ पहुंचने के बाद जो ये जो प्रीवियस हाई था इसने उसको टच भी नहीं कर पाया, मतलब यहाँ से सेलिंग आना शुरू हो गई, अच्छी खासी सेलिंग आई, इस नेक लाइन को तोड़ा, ये हमारी क्या है नेक लाइन, इस नेक लाइन को तोड़ा, ये नीचे आया, फिर पुल बैक लिया। क्यों यहाँ पर पुल बैक क्यों आया, यहाँ पर बायर्स ने फिर से कोशिश की कि एक बार और ले जाने की कोशिश करते हैं, शायद मार्केट ऊपर चला जाए, लेकिन सेलिंग मजबूत थी, हमें दिख रही है इस नेक लाइन को वापस नहीं तोड़ पाया इसने, ये यहाँ से नीचे आ जाएगा सीधा, यहाँ पर हमारी एंट्री बनेगी और इस हेड, ये जो हेड है इसके ऊपर होगा हमारा स्टॉप लॉस। सिंपल, समझ में आ गया। देखो ये क्या बन रहा है, ये हमारा लेफ्ट शोल्डर, लेफ्ट कंधा कंधा बन गया, ये हमारा हेड, ये सिर बन गया हमारा, ये एक और ये राइट शोल्डर बन गया। तो ये राइट शोल्डर बना, ये पैटर्न का फॉर्मेशन होना शुरू हो जाता है मार्केट में। ये पैटर्न ना तो आप और मैं एक फ़ोन पे बात करके डिसाइड कर रहे हैं कि यहाँ पर बाय करेंगे, यहाँ पर सेल करेंगे, तब पैटर्न बन रहा है। नहीं, जब मार्केट रिवर्सल हो रहा होता है तो कोई ना कोई पैटर्न ऑटोमेटिकली बन जाता है। बस ये पैटर्न हमने फाइंड आउट कर लिए हैं, इसलिए हम इन पैटर्न पर ट्रेड करते हैं। ये सिंपल सा लॉजिक है पैटर्न्स का। आपको हेड एंड शोल्डर समझ में आ गया। Simple concept inverse head and shoulder में भी लगता है। जब मार्केट डाउन ट्रेंड में होगा तो क्या बनेगा, इनवर्स हेड एंड शोल्डर बनेगा। सेम कंसेप्ट सेम लॉजिक इसमें भी अप्लाई होना है जो इन, जो हेड एंड शोल्डर में अप्लाई हो रहा था। आपका इनवर्स हेड एंड शोल्डर भी कंप्लीट हो गया। अब आते हैं हम राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज पे, ठीक है। राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज को कंप्लीट करने से पहले मैं आप लोगों को डबल टॉप और डबल बॉटम बता देता हूं क्या होता है। देखो डबल बॉटम का मतलब क्या हुआ, मतलब दो बार नीचे की तरफ बॉटम बनाएगा। एक बॉटम ये बन गया, एक बॉटम ये बन गया। अगर आप इसको ध्यान से देखें तो क्या ये w pattern नहीं है? बिल्कुल साफ w pattern है। तो जो डबल बॉटम होता है, जो डबल बॉटम पैटर्न होता है, ये सिमिलर होता है w pattern के। खत्म, डबल पैटर्न भी खत्म हो गया आपका। अब आ जाओ डबल टॉप, एक ये डबल टॉप ये है, एक ये डबल टॉप ये है। तो क्या आपको ये डबल टॉप m pattern की तरह दिखाई नहीं दे रहा? बिल्कुल दिखाई दे रहा है। यहां से हमें क्या समझ आता है, जो डबल टॉप, जो डबल टॉप है, डबल टॉप हमारा is equal to M pattern. तो आप लोगों का डबल टॉप डबल बॉटम भी कंसेप्ट इसका क्लियर हो गया होगा। अब आ जाओ bullish and bearish engulfing pattern क्या होता है। बुलिश बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न क्या होता है ना, देखो अब मार्केट नीचे की तरफ आ रहा था, नीचे आ रहा था मार्केट, यहां पर इसने क्या किया ना, एक रेड कैंडल बनाई, ठीक है, रेड कैंडल बना के नीचे आ रहा होगा। अब एक और रेड कैंडल बनाना चाहिए था अगर मार्केट डाउन ट्रेंड में है तो, लेकिन ये क्या करता है ना, ये वाली इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल बना देता है। ये ग्रीन कैंडल बनाने का मतलब क्या हुआ, ये कैंडल जो थी, ये रेड कैंडल, इस वाली रेड कैंडल को पूरा इस ग्रीन कैंडल ने अपने अंदर समा लिया है ना, पूरी ग्रीन कैंडल, चाहे इसकी विक हो चाहे इसकी बॉडी हो, इस ग्रीन कैंडल के अंदर आ गई। मतलब इस ग्रीन कैंडल ने पूरा इंगल्फ कर लिया इसको। अब जब अगली कैंडल ग्रीन बनती है और हमारा ये वाला हाई, जो ग्रीन कैंडल का हाई है, ये वाला हाई ब्रेक होता है, तो हमारी यहाँ पर एंट्री बन जाती है, ठीक है। और ये बनता है हमारा स्टॉप लॉस, सबसे नीचे इस वाली ग्रीन कैंडल और ये ग्रीन कैंडल के नीचे का हमारा स्टॉप लॉस बन जाता है। ये हो गया बुलिश एंगल, एंगल्फिंग पैटर्न। जब इस तरीके का पैटर्न बनता है ना, तो हमें एक इंडिकेशन मिलता है कि मार्केट यहाँ से रिवर्स हो सकता है। इसी तरीके से बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न होता है। बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न में मार्केट एक अप ट्रेंड में था, ग्रीन कैंडल बनाई जो कि मार्केट अप ट्रेंड में बनाता है, अगली कैंडल भी ग्रीन होनी चाहिए थी अगर ये पैटर्न कंप्लीट, अगर ये ट्रेंड फॉलो हो रहा होता, क्योंकि ये ट्रेंड कौन सा है, अप ट्रेंड है। अप ट्रेंड में ग्रीन कैंडल बनाई, अगली कैंडल भी ग्रीन होनी चाहिए थी, बट अगली कैंडल कौन सी थी, रेड कैंडल थी। अब ये इतनी बड़ी इसने रेड कैंडल का फॉर्मेशन किया। अब ये रेड कैंडल को आप देख रहे होगे, जो ग्रीन कैंडल है इसको पूरा इंगल्फ कर लिया रेड कैंडल ने। अब ये जो रेड कैंडल है इसके अगली जो कैंडल बनेगी और इसका जो लो तोड़ेगी, तो यहाँ पर हमारी होगी एंट्री। ये एंट्री हुई, स्टॉप लॉस इस रेड कैंडल के ऊपर का हमारा स्टॉप लॉस हो जाएगा। तो जब इस तरीके का पैटर्न आपके सामने दिखाई दे तो ये होता है bearish engulfing pattern. Bearish engulfing pattern मतलब मार्केट ऊपर की तरफ अप ट्रेंड में था, ये पैटर्न बना तो यहाँ से मार्केट रिवर्स कर सकता है। आपको बुलिश और बियरिश एंगल्फिंग पैटर्न यहाँ तक क्लियर समझ में आ गया होगा। अब आ जाओ अगली चीज पर जो हमने पहले छोड़ दी थी, राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज।
राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज क्या होता है ना, मार्केट जब एक ट्रेंड में होता है तो इस तरीके से एक चैनल में चलने लगता है और इस तरीके का पैटर्न बनने लगता है। देखो ये आया, यहाँ पे इसने टच किया, ऊपर गया, फिर ये आया, फिर ऊपर गया, फिर ये आया, फिर ऊपर गया। ये, ये जो रेंज है ये आगे जाके नैरो होती जाती है। देखो नैरो ही तो हो रही है, जितनी ये नैरो रेंज होती जाएगी, अगर मार्केट यहीं से नीचे आ जाता है तो फिर ये नीचे आ जाएगा आराम से। कहाँ तक आएगा? एटलीस्ट यहाँ तक तो आएगा ही, जो इसका लास्ट वाला पॉइंट है। अब देखो ये मार्केट अगर यहाँ से नहीं आया होता तो, तो ये ऊपर जाता, फिर से ऊपर यहाँ तक जाता, फिर नीचे आता, फिर ऊपर जाता, फिर नीचे आता। तो जितना नैरो होता जाएगा ये पैटर्न, जितना नैरो होता जाएगा, यहाँ से अगर ब्रेकडाउन करता, यहाँ से ब्रेकडाउन करता, रिटेस्ट लेता, तो कितना बड़ा हमें ट्रेड मिलता। देखो ये इतना बड़ा ट्रेड मिलता। तो जितना नैरो होकर ये ब्रेक करेगा, ये राइजिंग वेज मतलब ये ऊपर की तरफ राइज कर रहा है। जब राइजिंग वेज होगा तो ये नीचे की तरफ हमें ट्रेड देगा, ठीक है। अब ये आ जाओ फॉलिंग वेज। फॉलिंग वेज मतलब ये नीचे की तरफ फॉल कर रहा है, इसकी भी नैरो रेंज होती जाएगी धीरे धीरे, इसकी भी नैरो रेंज होती जाएगी धीरे धीरे। अब ये मार्केट यहाँ से ये इस चैनल के अंदर घूम रहा था, इस चैनल के अंदर घूम रहा था, अब यहाँ इसने ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया। कहाँ तक ब्रेकआउट आएगा? एटलीस्ट इस लाइन तक तो ब्रेकआउट आएगा ही आएगा। अगर ये यहाँ से देता और छोटी नैरो रेंज में देता तो हमें और बड़ा मूव मिलता। तो ये इस तरीके से हम राइजिंग वेज और फॉलिंग वेज ये दोनों पैटर्न को फाइंड आउट करके अपना ट्रेड प्लान कर सकते हैं। इसमें एंट्री कहाँ होगी? एंट्री हमारी यहाँ पर होगी और एसएल हमारा इस यहाँ पर होगा, इस पैटर्न के जस्ट नीचे हमारा एसएल होगा। तो, तो अब हमने रिवर्सल पैटर्न कंप्लीट कर लिए हैं। कौन कौन से रिवर्सल पैटर्न हमने पढ़े? m pattern पढ़ा, w pattern पढ़ा, हेड एंड शोल्डर पढ़ा, इनवर्स हेड एंड शोल्डर पढ़ा, डबल टॉप पढ़ा, डबल बॉटम पढ़ा, बियरिश और बुलिश एंगल्फिंग पैटर्न पढ़ा, राइजिंग और फॉलिंग वेज भी हमने कंप्लीट कर लिया। अब हमारा अगला लेक्चर जो होगा, आठवां लेक्चर, वो होगा कंटिन्यूएशन chart pattern पर। I hope आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो, और अगर आपको इनके पीछे का लॉजिक पता था पहले से, या फिर आपको पहली बार इनके पीछे का लॉजिक पता है, या आप किसी पैटर्न को सबसे ज़्यादा पसंद करते हो, उस पर ट्रेड करते हो, तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, क्योंकि आने, आ, आगे आने वाली अगली वीडियोज़ में भी तो आपको हमसे मिलना है ना।